Hello दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव Testbook SuperCoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं फिर से एक बार करंट अफेयर पे वार, जहाँ पर हम लोग करेंगे Weekly Current Affairs। जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि यहाँ पर हम लोग हर मंडे को जो है Weekly Current Affairs करते हैं, तो हम लोग यहाँ पर फिर से करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो स्टार्ट करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड मॉर्निंग। तो एक बार फटाफट से जल्दी जल्दी से सभी लोग क्या करेंगे, शेयर कर देंगे, जिससे सभी लोग यहाँ पर जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सकें। तो एक नए दिन की शुरुआत करेंगे एक नए जोश के साथ। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं और बढ़ते हैं मोटिवेशनल कोट के साथ। तो आज का मोटिवेशनल कोट है, जिस तरह हवा एक दिशा में नहीं बहती है, समय समय में बदलती रहती है, उसी प्रकार आदमी की किस्मत भी समय समय पर बदलती रहती है। इसलिए समय खराब है तो परेशान ना हो, बस समय का इंतजार करें, क्योंकि समय जरूर बदलेगा। अगर आप परिश्रम कर रहे हैं तो खुद पे भरोसा रखिए और उस भरोसे के साथ आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए और डेफिनेटली एक दिन आपको सक्सेस मिलेगी, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो परेशान नहीं होना है और इसलिए हम लोग यहाँ पे डेली मिलते भी हैं, मंडे टू फ्राइडे यहाँ पर हम लोग मिलते हैं, जहाँ पे हम लोग मंडे को करते हैं Weekly Current Affairs, जिससे आपका पूरा वीक का करंट अफेयर जो है रिवाइज हो जाता है, और बाकी दिन करते हैं Daily Current Affairs सुबह छः से सात बजे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग मंडे टू फ्राइडे मेरे साथ जुड़ सकते हो, करंट अफेयर कर सकते हैं कवर, ठीक है। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। तो दोस्तों आज आपको पता है वीकली हम लोग करंट अफेयर करने वाले हैं, तो इसमें हम लोग दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे और एक्सप्लेनेशन कम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आर यू गाइज रेडी? अगर रेडी हैं तो फटाफट से यस टाइप करेंगे, और जिससे मुझे ये पता चल जाए मेरी स्क्रीन और वॉइस क्लियर है और आप लोग तैयार हैं क्वेश्चंस के लिए। तो यहाँ पे यस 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 पहला क्वेश्चन, तो फिर बढ़ते हैं हम लोग। लेकिन उससे पहले दोस्तों आज इंपॉर्टेंट डे में अगर हम बात करते हैं तो आज है 24 अप्रैल। 24 अप्रैल सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल पंचायती राज डे। क्या सेलिब्रेट किया जाता है? नेशनल पंचायती राज डे, ये आपको याद रखना है। अगर हम बात करें दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत जो है हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 में मेंशन है। किसमें है? अनुच्छेद 40 में मेंशन है। किसकी मैं बात कर रहा हूं? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत की। किसकी? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत की, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा पंचायत जो है वो किसमें मेंशन है, ये तो ऑर्गेनाइजेशन लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाएगा पंचायत किसमें है, तो पंचायत जो है दोस्तों आर्टिकल 243 में है, अनुच्छेद 243, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले स्लाइड पे बढ़ेंगे और पहले क्वेश्चन के साथ बढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा।
The Ministry of Civil Aviation has launched which round of Udan scheme in April 2023? ठीक है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने अप्रैल 2023 में उड़ान योजना के किस दौर की शुरुआत की है? फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और थर्ड, कौन से दौर की शुरुआत की है? तो फिफ्थ फिफ्थ कह रहे हैं यहाँ पे, जितने लोग फिफ्थ कह रहे हैं उनका यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखिएगा। उड़ान का फुल फॉर्म है उड़े देश का जो है आम नागरिक, और दोस्तों इसके मंत्री जो हैं वो कौन है दोस्तों, सिंधिया जी हैं, ये याद रखेंगे। कौन है? सिंधिया जी हैं, ठीक है, उड्डयन मंत्री जो है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़े तो आप यहाँ पर देख सकते हो Udan 5.0 is here with game changing features to fly into future. ठीक है, तो जो उड़ान का जो है कौन सा यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है राउंड, ये है फिफ्थ राउंड। ठीक है, इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Who has received the Prime Minister Award for Excellence in Public Administration? लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए निम्न प्रधानमंत्री जो है पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है? डीपीआईआईटी, नीति आयोग, अटल इनोवेशन मिशन या इनमें से कोई भी नहीं? फटाफट बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। कई लोग कह रहे हैं सर नीति आयोग होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर वन होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे option number one correct answer हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। DPIIT, department of department for promotion of industry and internal trade, ये याद रखिएगा। डीपीआईआईटी करेक्ट आंसर होगा, department department for promotion for promotion of industry industry and internal trade, ये इसका फुल फॉर्म है। ठीक है, इंटरनल ट्रेड इसको दोस्तों दिया गया है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो किसको दिया गया है? डीपीआईआईटी को। ठीक है, department for promotional promotion of industry and internal trade, ये आपको ध्यान रखना है, भूलना नहीं है। अब देखिए दोस्तों नीति आयोग की बात आई है तो नीति आयोग के बारे में भी थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन है, ये याद रखिएगा। ठीक है, नीति आयोग की अगर हम बात करें, इसको कब दोस्तों लाया गया? 15 जनवरी 2015 को लाया गया। ठीक है, इसके चेयरमैन कौन होते हैं? तो इसके चेयरमैन जो है प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं? पीएम होते हैं। और अभी कौन है? नरेंद्र मोदी जी हैं। ठीक है, वाइस चेयरमैन अगर हम बात करें तो वाइस चेयरमैन हाल ही में बने थे, तो वाइस चेयरमैन जो है वो है सुमन बेरी। कौन है? सुमन बेरी है, ये भी याद रखेगा। और अगर हम बात करें सीईओ, ठीक है, सीईओ कौन है? बीवीआर सुब्रमण्यम। कौन है? बीवीआर सुब्रमण्यम है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था इसलिए इसको यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। करेक्ट आंसर है DPIIT, department for promotion of industry and internal trade is the correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते तो आप यहाँ पर देख पाओगे पीएम अवार्ड्स for excellence public administration 2000, 2022, innovation centre team, PM Gati Shakti national master plan, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Star Sport has signed dash as its brand ambassador. Star Sports ने अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में डैश को साइन किया, किसको? ऋषभ पंत को किया, विराट कोहली को, शुभम गिल को या फिर के एल राहुल को? किसको किया है? यहां पे कह रहे सर होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे कह रहे सर विराट कोहली, विराट कोहली, ऋषभ पंत जितने लोग कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे भैया, यहाँ पे होंगे विराट कोहली होना चाहिए ना कि रणवीर सिंह। तो यहाँ पे just a minute, Star Sport है sign dash as its brand ambassador. तो यहाँ पे दोस्तों ऋषभ पंत आ रहा है, आपको क्या लगता है स्टार स्पोर्ट्स ने किसको साइन किया है? जल्दी जल्दी से बताएंगे। तो रणवीर को किया है, तो यहाँ पे ऑप्शन तो रणवीर है ही नहीं दोस्तों, जल्दी से बताइए। तो ऋषभ पंत करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। किसको किया है? ऋषभ पंत को, ये आपको ध्यान रखना है। इससे पहले दोस्तों रणवीर सिंह को किया गया था, हाल ही में अभी फिर से ऋषभ पंत, पंत को कर दिया गया है, तो याद रखेंगे, ठीक है। इससे पहले किसको किया गया था? रणवीर सिंह को किया गया था, लेकिन हाल ही में अभी फिर से किसको कर दिया गया है? ऋषभ पंत को कर दिया गया है, तो ये ध्यान रखेगा। विराट कोहली को ब्रांड एम्बेसडर किसको, किसका बनाया गया है? नॉइस कंपनी का बनाया गया है, ठीक है, नॉइस कंपनी, ये याद रखेगा, ठीक है। अच्छा, पूमा इंडिया का किसे बनाया गया? पूमा इंडिया का, पूमा इंडिया का किसे बनाया गया है? हरमनप्रीत कौर को। किसको? हरमनप्रीत कौर को किया गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है, ठीक है। यूनिसेफ ने हाल ही में, यूनिसेफ ने किसने किसको किया था? आयुष्मान खुराना को किया था। किसको किया था? आयुष्मान खुराना को, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है, भूलनी नहीं है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, यहाँ पे ऋषभ पंत याद रखिएगा, ठीक है। अगला question, World Creativity and Innovation Day is observed on which of these day? विश्व रचनात्मक और नवाचार दिवस इनमें से किस दिन को मनाया जाता है? क्या वो 21 अप्रैल है, 22 अप्रैल है, 23 अप्रैल है या फिर 20 अप्रैल है? कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए 23 अप्रैल, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? जल्दी जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं, हाँ वेरी गुड, विनय का करेक्ट आंसर है, वेरी गुड विनय। जितने लोग 23 अप्रैल कह रहे हैं उनका गलत हो जाएगा। 21 अप्रैल जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा 21 अप्रैल, ठीक है, ये याद रखिएगा। और 21 अप्रैल को दोस्तों सिविल सर्विस डे भी मनाया जाता है, नेशनल सिविल सर्विस डे भी मनाया जाता है, ठीक है। क्या मनाया जाता है? नेशनल सिविल सर्विस डे भी मनाया जाता है। 22 अप्रैल को अर्थ डे मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? अर्थ डे मनाया जाता है, ठीक है। 24 अप्रैल को, 24 अप्रैल को जो आज अपन मना रहे हैं वो है पंचायती राज डे। क्या है? पंचायती राज डे, ये भी आपको ध्यान रखना है, पंचायती राज डे, ठीक है। फिर 25 अप्रैल की अगर मैं बात करता हूं तो 25 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो 25 अप्रैल को मनाया जाता है मलेरिया डे। क्या मनाया जाता है? मलेरिया डे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डे हैं, तो ये आपको ध्यान रखने हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें 7 अप्रैल को, 7 अप्रैल को, 7 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? 7 अप्रैल को मनाया जाता है हेल्थ डे। क्या मनाते हैं? हेल्थ डे मनाते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। उसके अलावा 10 अप्रैल को, 10 अप्रैल को होम्योपैथी डे मनाते हैं। क्या मनाते हैं? होम्योपैथी डे मनाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। 13 अप्रैल को, 13 अप्रैल को जलियनवाला बाग मैसेकर डे। क्या? जलियनवाला बाग मैसेकर डे, ये याद रखेंगे। 14 अप्रैल को B R Ambedkar remembrance day मनाया जाता है, बाबा साहेब अंबेडकर रिमेम्बरेंस डे मनाया जाता है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड निशा, श्री, सृष्टि, बहुत ही बढ़िया। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो 21 अप्रैल आपके सामने ये तस्वीर भी लगी हुई है, जहां पर आप देख पाओगे world creativity and innovation day कब मनाया जाता है? 21 अप्रैल को, ठीक है। चले इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए रहा, Mumbai ranked 21 in a new list of the world's wealthiest cities in 2023. It was topped by which of the city? 2023 में दुनिया के सबसे धनी शहरों में एक नई सूची में मुंबई 21वें स्थान पर रहा है। इनमें से कौन सा शहर सबसे ऊपर था? न्यूयॉर्क, शिकागो, सैन फ्रांसिस्को और लॉस एंजलिस। कौन सा था? न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क कह रहे हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर 1 न्यूयॉर्क, ठीक है। अगर हम देखते हैं दोस्तों यहाँ पे जो टॉप कंट्रीज हैं तो आप देख पाओगे नंबर 1 पे न्यूयॉर्क है, नंबर 2 पे टोक्यो है, नंबर 3 पे द बे एरिया मतलब यूएसए वाला जो एरिया है उसकी बात करें, फोर्थ नंबर पे लंदन है, ठीक है, फिफ्थ नंबर पे सिंगापुर है, सिक्स्थ नंबर पे आपका लॉस एंजलिस है, सेवन्थ नंबर पे हांगकांग है, एट्थ नंबर पे बीजिंग है, ठीक है, और फिर उसके बाद आप लोग यहाँ पे नाइन्थ नंबर पे शंघाई है, टेंथ नंबर पे सिडनी है, और दिल्ली जो है वो थर्टी सिक्स्थ नंबर पे है, मुंबई जो है ये ट्वेंटी फर्स्ट नंबर पे है। अगर आपसे पूछा जाएगा भारत का जो शहर मुंबई है उसकी रैंक जो है वेल्दीएस्ट सिटी में कौन सी है विश्व में, तो 21वीं रैंक है, और दिल्ली की कौन सी है, 36वीं रैंक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये आप देख सकते हो फिगर में, ठीक है, वर्ल्ड वेल्दीएस्ट सिटी। चलिए इसी के साथ आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से एक बार जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, HSBC has signed which of the cricketer as its brand influencer? HSBC ने इनमें से किस क्रिकेटर को अपने ब्रांड इन्फ्लुएंसर के रूप में साइन किया है? विराट कोहली, एम एस धोनी, ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या। किसको किया है फटाफट से बताइए।
जल्दी जल्दी से। यहाँ पे कह सर होना चाहिए ए ऑप्शन, ए ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा Virat Kohli is the correct answer. ये आप देख सकते हैं क्या होगा, विराट कोहली, ठीक है। आप यहाँ पे देख पाओगे Virat Kohli and HSBC bank के बीच में दोस्तों ये साइन हुआ है, ठीक है। यहाँ पे विराट कोहली जो है एज अ ब्रांड इन्फ्लुएंसर के रूप में नामित किए गए हैं, ठीक है, ये याद रखेगा। अच्छा दोस्तों, जब यहाँ पे क्रिकेटर की बात आई है तो डब्ल्यूपीएल आपको याद होगा, वुमेन प्रीमियर लीग 2023 दोस्तों जो कि हाल ही में हुए थे, ठीक है, किसने जीता था ये याद रखेगा। विनर जो थे वो कौन थे? मुंबई इंडियंस। कौन थे? मुंबई इंडियंस थे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा दोस्तों रनर अप कौन था? रनर अप दिल्ली कैपिटल्स थे। कौन थे? दिल्ली कैपिटल्स जो थे ये रनर अप थे, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें ऑरेंज कैप, ऑरेंज कैप किसके पास था? तो मैग जी के पास था। किसके पास था? मैग के पास था। और पर्पल कैप किसके पास था? हेले मैथ्यूज के पास था, ये याद रखिएगा। कौन सा कैप? पर्पल कैप जो था ये था हेले मैथ्यू के पास, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है, ठीक है। और कहाँ पर हुआ था ये? नवी मुंबई में हुआ था। कहाँ पे? नवी मुंबई में हुआ है। और ये कौन सा संस्करण था? तो पहला एडिशन था, याद रखिएगा, ठीक है, ये पहला एडिशन था इस साल। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, बहुत ही बढ़िया यहाँ पे आ, ठीक है, वेरी गुड रजनी शिवानी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of these countries have launched their first Earth observation satellite Taifa 1? इनमें से किस देश ने अपना पहला पृथ्वी अवलोकन उपग्रह ताइफा 1 जो है लॉन्च किया है? केन्या, साउथ कोरिया, कंबोडिया और इनमें से कोई भी नहीं। किसने किया है? यहाँ पे केन्या, केन्या कह रहे हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Kenya is the correct answer. आप यहाँ पे दोस्तों डिटेल में देख सकते हैं, केन्या's फर्स्ट ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, ठीक है, आप देख पाएंगे it is called Taifa one. क्या बोला गया है इसको? ताइफा वन और नेशन वन इन स्वाहिली, ठीक है। Fully design and develop by Kenyan engineer, Kenyan engineer के द्वारा दोस्तों पूरी, पूरी तरीके से इसको डिजाइन किया गया है। It will be launched on April ग्यारह, ग्यारह अप्रैल को इसको लॉन्च किया गया था। It will be added by the Space Exploration Technology Corporation, Space X के द्वारा दोस्तों इसको ऐड किया गया था, ठीक है। तो ये आपको कुछ चीजें याद रखनी है। चलिए, ताइफा वन जो पहली सैटेलाइट है वो किसकी है? केन्या की है, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो सवाल है, how many campaign will PM Modi launch under the inclusive development initiative in Madhya Pradesh? Madhya Pradesh में समावेशी विकास पहल के तहत प्रधानमंत्री मोदी ने कितने अभियान शुरू करेंगे? भाई 10, 9, 15 और 4, कितने अभियान शुरू करेंगे? तो यहाँ पे कह रहे हैं 10 होने चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? फटाफट से जितने लोग यहाँ पे गए दस दस, तो मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो नौ होगा, नौ होगा is the correct answer, nine, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है, तो मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। क्या है? भोपाल, याद रखिएगा। इसको लेक सिटी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लेक सिटी भी कहा जाता है, निकनेम इसका, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ के मुख्यमंत्री सीएम कौन है? मामा जी हैं, मतलब शिवराज सिंह चौहान जी हैं, ठीक है, इनको याद रखिएगा शिवराज सिंह चौहान। और अगर आपसे पूछ लिया जाएगा कि यहाँ के राज्यपाल कौन है, गवर्नर कौन है, तो मंगू भाई छगन भाई। कौन है? मंगू भाई छगन भाई हैं, ये याद रखिएगा। उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए तो आपको एक चीज याद रखनी है, गोंड पेंटिंग, ये दोस्तों करंट अफेयर का भी आपको बता रहा हूं, गोंड पेंटिंग जो है उसको अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। गोंड पेंटिंग को अप्रैल में ही दिया गया था, ठीक है, वो कहाँ से? मध्य प्रदेश से ही दिया गया है। गोंड पेंटिंग कहाँ की है? मध्य प्रदेश की है, ठीक है। आपको याद होगा दोस्तों Khelo India youth game, Khelo India youth game जो 2022 हुए थे, ठीक है, यूथ गेम 2022, आपको पता है गेम 2022 जो है वो आयोजित जो हुआ है वो 2023 में हुआ था जनवरी के समय में, तो वो कहां पर आयोजित हुआ था? तो इन, इसका इनॉग्रेशन जो हुआ था भोपाल में हुआ था, याद रखेगा, भोपाल मध्य प्रदेश में इसकी शुरुआत हुई थी। आठ सिटी में दोस्तों इसको आयोजित किया गया था, जिसमें प्रथम रैंक किसकी थी? यहाँ पे दोस्तों याद रखेंगे महाराष्ट्र की थी। किसकी थी? महाराष्ट्र की थी फर्स्ट रैंक। सेकंड रैंक किसकी थी? हरियाणा की थी। किसकी थी? हरियाणा की। और थर्ड रैंक जो थी वो मध्य प्रदेश की थी। ये रैंक भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़े इसी के साथ, चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, What is the theme of Earth Day 2023? पृथ्वी दिवस 2023 की थीम क्या है? Restore our earth, protect our species and plastic pollution, invest in our planet. क्या है जल्दी से बताइए पृथ्वी दिवस की इस बार की थीम। फोर्थ ऑप्शन कह रहे हैं okay, invest in our planet कह रहे हैं ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर फोर फोर फोर, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने एक तस्वीर भी है, invest in our planet Earth day 2023, मतलब पृथ्वी दिवस 2023 की थीम जो है वो क्या है? इन्वेस्ट our planet, ठीक है। अच्छा, अगर मैं अर्थ की बात करता हूं तो अर्थ हमारे सौरमंडल का सबसे दोस्तों घनत्व वाला जो है ग्रह है, डेंसिएस्ट प्लेनेट, इंग्लिश में कहेंगे डेंसिएस्ट प्लेनेट कहेंगे और हिंदी में कहेंगे सबसे ज्यादा घनत्व वाला जो है क्या है, ये ग्रह है, ठीक है। उसके अलावा इसको हम लोग ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं। इसका दोस्तों अगर हम बात करें, एक नेचुरल सैटेलाइट है पृथ्वी की, ठीक है, वो कौन सी है एक नेचुरल सैटेलाइट? वो है दोस्तों चंदा मामा, मतलब मून जो है इसकी दोस्तों क्या है, एक वो है नेचुरल सैटेलाइट है। मून की पीक पॉइंट आपको याद है? मून की पीक पॉइंट अगर कभी आपसे पूछ लिया जाए कि भाई चंद्रमा में पीक पॉइंट कौन सी है, तो इसका याद रखेगा जो आंसर होगा वो होगा मोन हाइगेन। क्या कहा जाता है इसको? मोन्स हाइगेन कहा जाता है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है, मोन हाइगेन, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आप, अच्छा दोस्तों ये इन, इनर प्लेनेट है, ठीक है, इनर प्लेनेट है, या फिर इसी को टेरेस्ट्रियल प्लेनेट भी कहते हैं पृथ्वी को, इनर प्लेनेट या फिर टेरेस्ट्रियल प्लेनेट भी कहते हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा, है ना। और दोस्तों पृथ्वी की बहन किसे कहा जाता है? तो वीनस को कहा जाता है। वीनस को क्या कहा जाता है? बहन, मतलब ट्विंस कहा जाता है, जुड़वा बहन कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। और बहन क्यों कहते हैं? जब पृथ्वी माता है तो भाई बहन ही होगी वो, है ना। वहां पे वीनस भी तो भाई जो है लव गॉड के ऊपर ही दोस्तों इनका नाम है वीनस का, ना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question. The birth anniversary of William Shakespeare is observed on 23 April. Which of this is famous work? दोस्तों विलियम शेक्सपियर की जयंती जो है 23 अप्रैल को मनाई जाती है। इनमें से उनकी प्रसिद्ध कृति जो है कौन सी है? क्या हैमलेट है, मैकबेथ है, रोमियो एंड जूलियट, या इनमें से सारी की सारी किताबें उनकी है? जल्दी से बताइए, फटाफट से बताएंगे सभी लोग। तो यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए ऑल ऑल ऑल, तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? ऑल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आप तस्वीर देख पा रहे हो तो यहाँ पर आपको कुछ किताबें दिख रही है, जैसे हैमलेट, हैमलेट तो किताब है तो हैमलेट तो किताब हो गई, ठीक है। दूसरी बात मैकबेथ, मैकबेथ आपको ऑप्शन में दिया है तो मैकबेथ भी हो गई। रोमियो एंड जूलियट यहाँ पे हो गई तो रोमियो और जूलियट हो जाएगा। किंग लियर, किंग लियर है, मिड समर नाइट ड्रीम्स है। फिर उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करते हैं Much Ado About Nothing, Julius Caesar है, फिर ओथेलो है, टेम्पेस्ट है, ये सारी की सारी किसकी है दोस्तों? विलियम शेक्सपियर की किताबें हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव, ये याद रखेंगे। अच्छा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे राइटर्स की, तो आपको याद रखना है सलमान रुश्दी की भी दोस्तों हाल ही में 2023 में एक जो है नोवेल लॉन्च हुई थी सलमान रुश्दी की, उसका नाम क्या है? सलमान रुश्दी की नोवेल का नाम है विक्ट्री सिटी। क्या नाम है? विक्ट्री सिटी नाम है, तो ये ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़े, अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, What is India's rank in the World Bank Logistic Performance Index 2023? विश्व बैंक के रसद प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? 40वीं है, 38वीं है, 25वीं है या फिर 50वीं है? कौन सी रैंक है? वेरी गुड नीला, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। अंकुर, रविराज वेरी गुड, इंद्रपाल, जितने लोग कह रहे हैं, Kundan, Srishti very good. Thirty eighth rank जितने लोग कह रहे हैं 38 38, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप यहां पर दोस्तों देख सकते हैं logistic jump, India jumped six places on the World Bank logistic index, ठीक है। अगर हम बात करते देखिए सिंगापुर टॉप वन पर है, कितने दोस्तों नंबर वन पे कौन है? सिंगापुर है, ये आपको ध्यान रखना है। सेकंड नंबर पे है फिनलैंड, थर्ड नंबर पे है जर्मनी, सेवंथ नंबर पे है कनाडा, फ्रांस है थर्टींथ नंबर पे, यूनाइटेड स्टेट सेवनटीन्थ नंबर पे है, चाइना 19वें नंबर पे है, यूनाइटेड किंगडम 19वें नंबर पे है, मलेशिया 26वें, थाईलैंड 34 और हमारा प्यारा भारत जो है वो 38वें नंबर पे है और इसके बाद सऊदी अरेबिया भी जो है 38वें नंबर पे है, ठीक है। तो इंडिया है जो है वो 38 नंबर पे है, टॉप पे सिंगापुर है, ये याद रखिएगा, सिंगापुर, फिनलैंड और जर्मनी, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, इसी के साथ आगे बढ़ते। अच्छा दोस्तों, वर्ल्ड बैंक की बात हो रही है, ठीक है, तो वर्ल्ड बैंक की अगर हम बात करें तो वर्ल्ड बैंक को गठित कब किया गया, तो इसको गठित किया गया था अंडर 1944 ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस, ठीक है, ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के तहत जो है इसको आ, दोस्तों स्थापित किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसको हेडक्वार्टर जो है, हेडक्वार्टर आपको कहां पर मिलेगा, वॉशिंगटन डीसी में मिलेगा। कहां पे? वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। इसके प्रेसिडेंट या चेयरमैन अगर मैं बात करता हूं, हाल ही में बने हैं, पहले डेविड मालपास थे, अभी कौन है, अजय बंगा है। तो ये करंट अफेयर का पार्ट हो जाएगा भाई, अजय बंगा अभी हाल ही में बने हैं, 2023 में ही बने हैं, तो इनका नाम ध्यान रखेगा, ठीक है। आगे बढ़े इसी के साथ, चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, which edition of Femina Femina Miss India 2023 took place in Manipur. Femina Miss India 2023 का कौन सा संस्करण जो है मणिपुर में हुआ है? 58, 61, 59 और 60, कौन सा था? यहाँ पे कह रहे सर 59, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए जितने लोग 59 59 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? 50 यहाँ पे 9 करेक्ट होगा, ठीक है। इसी के साथ आगे बढ़े, चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 59 हो जाएगा। आप तस्वीर में यहाँ पे देख सकते हैं, Imphal to host 59th edition of Femina Miss India 2023 finale, ठीक है। अगर आप देखोगे कि किसकी बात कर रहा है, इम्फाल, तो मणिपुर की कैपिटल क्या है, इम्फाल है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। इससे दोस्तों कुछ स्टैटिक जीके पूछे जाते हैं, जैसे कि लोकटक झील जो है, लोकटक लेक, वो आपको कहां पर मिलेगी, वो भी मणिपुर में मिलेगी। उसके अलावा दोस्तों विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्र उद्यान जिसको हम लोग कहते हैं फ्लोटिंग नेशनल पार्क, जिसका नाम है कीबुल लामजो, क्या नाम है, कीबुल लामजो, वो भी आपको कहां पर मिलेगा, वो भी मिलेगा आपको मणिपुर में। मणिपुर को ही दोस्तों अगर हम बात करते हैं हाल ही में दोस्तों एक कच्चाई लेमन जो है, कच्चाई लेमन, इसको जीआई टैग दिया गया था। कहां से? कच्चाई लेमन को मणिपुर से दिया गया था। और कच्चाई लेमन फेस्टिवल भी जो है कहां पे सेलिब्रेट हुआ था, मणिपुर में सेलिब्रेट हुआ था, ये याद रखिएगा। इसी के साथ आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते। अच्छा दोस्तों, मिस इंडिया 2022 जो है वो कौन बनी है, जल्दी से बताइए कौन बनी थी, फटाफट से बताइए। मिस इंडिया, मैं आपके सामने क्वेश्चन लिख देता हूं, मिस इंडिया 2022 बताइए कौन बनी थी, ये आपसे पूछा जा सकता है, तो फटाफट से बताइए कौन बनी थी। देखते हैं कितने लोगों को याद है। मिस इंडिया की हम बात कर रहे हैं, क्या बात है, यहाँ पे सिनी सेट्टी, सिनी सेट्टी जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे यहाँ पे दोस्तों, सिनी सेट्टी करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चले आगे, अच्छा, अरे जस्ट अ मिनट, क्या हो गया? हाँ जी, यहाँ पे क्या हो जाएंगी? सिनी शेट्टी, सिनी शेट्टी हो जाएंगी, ये याद रखेगा। अच्छा, अगर आपसे मिस यूनिवर्स पूछ लेता, मिस यूनिवर्स 2022 पूछ लेता तो अब आपका आंसर क्या हो जाता? मिस यूनिवर्स 2022 पूछ लेता तो आपका आंसर हो जाता क्या? आर बोनियल गैब्रियल। क्या हो जाता? आर बोनियल गैब्रियल जो है वो आंसर हो जाता आपका, जब आपसे क्या पूछ लेते? मिस यूनिवर्स 2022, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे बढ़े, हाँ, आर बोनियल गैब्रियल। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, What is the theme for the digital health summit 2023 organized by the Ministry of Health and Family Welfare and CII? स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और CII द्वारा आयोजित डिजिटल स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 की थीम क्या है? Building one health together, improving health equity, scoring for people and the planet, health for all, transforming the narrative, uh, contribution at home, at work, in the arts in and in the policy making. Correct answer क्या होगा? यहां पर सर ऑप्शन नंबर 3 होना चाहिए, हेल्थ फॉर ऑल। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? कुछ लोग ए ऑप्शन भी कह रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा जितने लोग यहां पर ए ऑप्शन ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर ए ऑप्शन हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलें आगे, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन होगा। आप तस्वीर में भी देख सकते हैं, ठीक है। डिजिटल हेल्थ समिट 2023 बिल्डिंग, यहाँ पे देखिए दोस्तों थीम लिखिए, building one health together improving health equity is the correct answer, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़े। अच्छा दोस्तों, CII का फुल फॉर्म अगर आपसे पूछा जाएगा तो कॉन्फेडरेट ऑफ इंडियन इंडस्ट्री है, ये याद रखेंगे, ठीक है। 1895 में इसको गठित किया गया था, ठीक है। Confederate of confederate of Indian industry, ये आपको ध्यान रखना है। इसको दोस्तों 1895 के समय में गठित किया गया था, अठारह सौ पंचानवे के समय में। इसका हेडक्वार्टर जो है आपको न्यू दिल्ली में मिल जाएगा। और इसके अभी प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है? संजीव बजाज। कौन है? संजीव बजाज जो है प्रेजेंट में क्या है, इसके प्रेसिडेंट है, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। Who is the recipient of the 2022 Maharashtra Bhushan award by the Maharashtra government? Maharashtra सरकार द्वारा 2022 महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार प्राप्तकर्ता कौन है? रश्मि शुक्ला, डॉक्टर अप्पा साहेब धर्माधिकारी या फिर दीपक मोहंती, ललित कुमार गुप्ता। कौन है यहाँ पे जल्दी से बताइए। 330 लोग लाइव है दोस्तों, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। यहाँ पे डॉक्टर अप्पा साहेब, डॉक्टर अप्पा साहेब बिल्कुल करेक्ट आंसर होंगे। Doctor Appa Saheb Dharmadhikari is the correct answer, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है डॉक्टर अप्पा Appa Saheb Dharmadhikari honoured with the Maharashtra Bhushan award 2022। अब देखिए दोस्तों, अगर हम बात करिए तो दोस्तों राज्य का दोस्तों अवार्ड है महाराष्ट्र भूषण। उसी तरीके से सेंट्रल पे भी दोस्तों पद्मा अवार्ड्स होते हैं। क्या होते हैं? सेंट्रल पे पद्मा अवार्ड्स होते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये हर साल दिए जाते हैं, 26 जनवरी को दिए जाते हैं। और 26 जनवरी को कौन देते हैं? प्रेसिडेंट देते हैं। तो 2023 का दोस्तों किसने दिया है? तो ये भी आपको ध्यान रखना है, प्रेसिडेंट ने दिया है। 25 जनवरी को नाम अनाउंस हो जाता है, ठीक है। 2023 में मिल चुका है, ठीक है, और 2022 में भी मिल चुका है और 2021 में भी मिल चुका है, ठीक है। 2021 में जो है कितने लोगों को दिया गया था? 119 लोगों को दिया गया था, ठीक है। सबसे ऊपर होता है पद्म विभूषण, फिर होता है पद्म भूषण और फिर होता है पद्मश्री, राइट। चलिए, अच्छा 2022 की मैं बात करता हूं तो पद्म विभूषण जो है चार व्यक्ति लोग को दिया गया था, पद्म भूषण जो है सत्रह को दिया गया था और पद्मश्री जो है 107 लोगों को दिया गया था। टोटल काउंट करेंगे तो 128 आएगा। 128 कितन, कब दिया गया था? 2022 में दिया गया है। अगर मैं 2023 की बात करता हूं तो पद्म विभूषण जो है ये कितने लोगों को दिया गया है? पांच लोग, छह लोगों को दिया गया है। पद्म भूषण नौ लोगों को और पद्मश्री इक्यानवे लोगों को। टोटल कितना हो जाएगा? 106 हो जाएगा। तो 106 जो है 2023 में दिया गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए भूलिएगा नहीं दोस्तों, काउंटिंग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who won the Monte Carlo uh, Masters double title on 16 April 2023? 16 अप्रैल 2023 को मोंटे कार्लो मास्टर्स युगल खिताब किसने जीता है? O Jabeur and Coco Gauff, Rafael Nadal and Casper Ruud, Ivan Dodig and Austin Krajicek और Ashleigh Barty and Anne Kyrgios. जल्दी से बताइए। यहाँ पे थर्ड थर्ड कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएंगे Ivan Dodig and Austin Krajicek जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे। आप तस्वीर देख सकते हैं यहाँ पे इवान की, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों इन्होंने जीता हुआ है Ivan Dodig and Austin Krajicek, ठीक है, नाम ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, What is the theme of global conference on compressed biogas 2023? संपीड़ित बायोगैस 2023 पर वैश्विक सम्मेलन की थीम क्या है? Commitment to peaceful settlement of differences and dispute between countries through dialogue and consultation, towards progressive policy framework, a robust CBG foundation and growth, ground situation in Afghanistan and its global repercussion, और civilize, uh, civilization dialogue amongst the SCO member nation perspective from young uh, scholars. जल्दी से बताइए। बी ऑप्शन कुछ लोग कह रहे हैं यहाँ पे बी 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 बी, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा B option is the correct answer. क्या होगा? बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which state is going to host G20 Space Economy Leader Meet from April 17 से 18 2023? कौन सा राज्य 17 से 18 अप्रैल 2023 से G20 स्पेस इकोनॉमी लीडर्स की मीट की मेजबानी करने जा रहा है? वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, दिल्ली और मेघालय। कौन करेगा? मेघालय, मेघालय, मेघालय। जितने लोग मेघालय करें उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? मेघालय करेक्ट आंसर होगा। तस्वीर में आप देख सकते हैं यहाँ पे Fourth edition of space economy leader meeting S E L M precursor event 17 से 18 अप्रैल 2023 शिलोंग मेघालय, है ना। मेघालय अगर हम बात करें, मेघालय की कैपिटल क्या है? तो मेघालय की कैपिटल जो है शिलोंग है, वहीं पर आयोजित किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, शिलोंग, ठीक है। अब ये क्या है? कैपिटल है। अगर हमसे पूछा जाए तो अगर आपसे पूछ लिया जाए सबसे ज्यादा वर्षा वाली जो जगह है मौसिनराम, वो कहाँ पर है? मेघालय में ही है। क्या है? मौसिनराम जो है वो भी आपको कहाँ पर मिलेगा? मेघालय में, ठीक है। यहाँ के सीएम जो हैं वो कौन है? कोर्नाड सांगमा है। कौन है? कोर्नाड सांगमा जो है यहाँ के सीएम हैं। और गवर्नर यहाँ के हाल ही में बने थे, राज्यपाल जो है वो है फागू चौहान जी। कौन है? फागू चौहान जी यहाँ के गवर्नर है, ये याद रखेगा। यहीं पे आपको गारो जैंतिया खासी, कौन सी? गारो जैंतिया और खासी जो है आपको जनजाति मिलेगी, ट्राइब, और इसी ट्राइब के नाम पर पहाड़ों का नाम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे, अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, ठीक है। What is the name of Europe's largest nuclear reactor which recently entered service in Finland? Europe के एक सबसे बड़े परमाणु रिएक्टर का क्या नाम है जो हाल ही में फिनलैंड में चालू हुआ है? क्या वो स्विजवेल है, ऑल्किलोतो थ्री है, फेसेनहेम है या फिर कैटेनोम है? क्या है? B option, B option correct answer क्या हो जाएगा? ऑल्किलोतो थ्री करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिनलैंड की कैपिटल क्या है? फिनलैंड की कैपिटल, तो फिनलैंड की कैपिटल याद रखेगा हेलसिंकी है। क्या है? हेलसिंकी है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, What is the name of rocket that is set for its first test flight? अपनी पहली परीक्षण उड़ान के लिए निर्धारित रॉकेट का नाम क्या है? फैल्कन हैवी, सैटर्न, स्टारशिप और एरियाने। अभी दोस्तों कुछ दिन पहले ही इसको दोस्तों टेस्ट किया गया था, ठीक है। स्पेस एक्स ने इसको भेजा था और इसका नाम क्या है? स्टारशिप। स्टारशिप तो दोस्तों जितने लोग स्टारशिप कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसके द्वारा किया गया था? स्पेस एक्स। और स्पेस एक्स कौन ओन करते हैं? तो एलोन मस्क करते हैं, ठीक है, एलोन मस्क। और एलोन मस्क ने ही दोस्तों हाल ही में किसको ओन कर लिया था? ट्विटर को ओन कर लिया था, ये आपको याद रखना है। ट्विटर दोस्तों कब स्थापित हुआ था? 2006 में स्थापित हुआ था, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, Who won the Grand Prix of the America's MotoGP Sprint? ठीक है, America MotoGP Sprint Grand Prix जो है किसने जीता है? Marc Marquez, Francesco Bagnaia, Fabio Quartararo और वैलेंटिनो रोसी। किसने जीता है? यहाँ पे B option, B option correct answer हो जाएगा। बी ऑप्शन फ्रांसिस्को बैगनिया ने जीता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं उनकी तस्वीर फ्रांसिस्को की, ठीक है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Which of these countries are part of G seven member. ठीक है, आपको पूछा गया इनमें से कौन से देश जी सेवन का हिस्सा है? Brazil, Russia, India, China and South Africa, United State, Russia, China, India and South Africa, United Kingdom, France, Germany, Italy, Canada, Japan and United State, United Kingdom, France, Germany, Italy and Canada and Russia. जल्दी से बताइए। C option, C option correct answer होगा सी ऑप्शन। हमने दोस्तों कैसे याद किया था जी सेवन कंट्री को? हमने याद किया था, ट्रिक याद की थी जूसी जीएफ। कैसे याद किया था भाई? जो पैसे वाले लोग होते हैं जिन उनकी जीएफ क्या होती है, हमेशा जूस का डिमांड करती है इंस्टेड ऑफ कॉफी और टी, है ना। तो जे से क्या हो जाएगा, जापान हो जाएगा, ऐसे याद किया था हमने जे से। यू से क्या हो जाएगा, यूएसए हो जाएगा। आई से क्या हो जाएगा, इटली हो जाएगा, इटली, ठीक है। सी से क्या होगा, कनाडा हो जाएगा, ठीक है। ई से इंग्लैंड की जगह हम यूके लिख देते हैं, और जी से क्या होगा, जर्मनी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जर्मनी हो जाएगा, और एफ से फ्रांस हो जाएगा, ठीक है। तो जी सेवन कंट्री के लिए ट्रिक क्या है, जूसी जीएफ, इस तरीके से याद कर सकते हो, ठीक है। इसमें दोस्तों कहीं भी इंडिया नहीं आ रहा है, तो इंडिया देखिए ऑप्शन नंबर वन में है तो ये एलिमिनेट हो जाएगा। सेकंड नंबर में भी इंडिया आ रहा है तो ये एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि इंडिया तो आ ही नहीं रहा है जी सेवन कंट्री में, ठीक है। ये जी सेवन कंट्री है ना दोस्तों, ट्रिक याद रखेगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप देखोगे यहां पर रशिया ऑप्शन दिया है, जी सेवन कंट्री में रशिया भी नहीं है, जी सेवन कंट्री में नहीं है रशिया, तो रशिया दोस्तों ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री जो है करेक्ट होगा, United Kingdom, France, Germany, Italy, Canada, Japan and United State, ये सारे के सारे इसमें आ रहे हैं। हाँ, रशिया कब आता, अगर रशिया जुड़ जाए इसमें, अगर रशिया जुड़ जाएगा तो ये जी सेवन नहीं जी एट कंट्री हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। तब क्या हो जाएगी, जी एट कंट्री हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। आपको मैप में भी देखने को मिल रहा है जी सेवन कंट्री, ठीक है। कनाडा है जहां के दोस्तों प्राइम मिनिस्टर कौन है, जस्टिन ट्रूडो है। यूके है जहां के प्राइम मिनिस्टर कौन है, ऋषि सुनक है। यूरोपियन यूनियन, इसके प्रेसिडेंट ऑफ यूरोपियन कमीशन कौन है, उर्सुला वॉन देर लेयन है। और प्रेसिडेंट ऑफ यूरोपियन काउंसिल कौन है, चार्ल्स मैकेल है। जर्मनी के फेडरल चांसलर कौन है, ओलाफ स्कोल्ज, ठीक है। यहाँ पे चांसलर होते हैं तो ओलाफ स्कोल्ज हैं। इटली के प्राइम मिनिस्टर कौन है, जॉर्जिया मेलोनी है। जापान के prime minister Fumio Kishida, France के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन और यूएसए के प्रेसिडेंट जो है वो है जो बिडेन, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये है जी सेवन कंट्रीज। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं, अगला सवाल आपके लिए रहा, ठीक है। Where is the trilateral missile defence exercise taking place, ठीक है, त्रिपक्षीय मिसाइल रक्षा अभ्यास कहां हो रहा है? In the territorial water of Japan, in the territorial of water of South Korea, in the international water of East, या in the international water of South China Sea. कहां पर हो रहा है? East Sea, East Sea correct answer क्या हो जाएगा? In the international water of East Sea is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके लिए, which countries representative will be included in the inauguration of Madhya Pradesh tourism policy 2021-25? Madhya Pradesh की पर्यटन नीति 2021-25 के शुभारंभ के में किन देशों को प्रतिनिधित्व शामिल होंगे? भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव, श्रीलंका। भूटान, पाकिस्तान, नेपाल, मालदीव and Sri Lanka. Bhutan, Bangladesh, India, Maldives and Sri Lanka. Bhutan, Bangladesh, Nepal, India and Sri Lanka. कौन शामिल होने वाले हैं?
A option, A option correct answer क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएंगे भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव और श्रीलंका होगा, ये याद रखिएगा। भूटान की कैपिटल थिम्पू, बांग्लादेश की ढाका, नेपाल की काठमांडू, मालदीव की माले और श्रीलंका की जयवर्धने कोटे। अगला question, Who collaborated with NASA and Caltech to develop a low-cost camera for multispectral imaging of flame? Low uh, law की मल्टीस्पेक्ट्रल इमेजिंग के लिए कम लागत वाला कैमरा विकसित करने के लिए नासा और कैलटेक, यहाँ पे कैलटेक के साथ किसने सहयोग किया है? आईआईटी बॉम्बे, इंदौर, दिल्ली और कानपुर। किसने किया है? इंदौर, इंदौर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा इंदौर, ये याद रखिएगा। नासा का फुल फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? नेशनल एरोनॉटिकल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन इसका जो है फुल फॉर्म है। इसको गठित कब किया गया था? 1958 में किया गया था, ठीक है। किस कौन फाउंडर थे? तो फाउंडर याद रखिएगा ड्वाइट डी। कौन थे? ड्वाइट डी जो थे ये फाउंडर थे, ठीक है। अभी दोस्तों इसके चेयरमैन कौन है? ठीक है, चेयरमैन याद रखेंगे वो है बिल नेल्सन। कौन है? बिल नेल्सन है। और इसका हेडक्वार्टर जो है, हेडक्वार्टर कहां पर है? तो वॉशिंगटन डीसी में है। कहां पर है? वॉशिंगटन डीसी में है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए, लेकिन दोस्तों उससे पहले फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए, Who has qualified for the Asian Game with the second longest jump in Indian history? Bharat के इतिहास में दूसरी सबसे लंबी छलांग लगाकर एशिया खेलों के लिए दोस्तों किसने क्वालिफाई किया है? शैली सिंह, पीटी उषा, अंजू बॉबी जॉर्ज या फिर दूती चंद, किसने किया है? तो यहाँ पे कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, जितने लोग यहाँ पर ए ऑप्शन ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ए ऑप्शन हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। शैली सिंह, शैली सिंह ने दोस्तों कितना जंप किया है? 6.48 मीटर। कितना? 6.48 मीटर, जो कि दोस्तों क्या है, सेकंड लॉन्गेस्ट जंप जो है रिकॉर्ड है ये भारत का, ये आपको याद रखना है। इससे पहले अंजू बॉबी जॉर्ज ने किया था, ठीक है। चलें आगे की तरफ, अंजू बॉबी जॉर्ज का दोस्तों इससे ज्यादा स्कोर था, अभी शैली सिंह जो है 6.48 मीटर। अगला question, When is the first global Buddhist summit going to be held in New Delhi? नई दिल्ली में पहला जो है वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया जा रहा है? 19 अप्रैल को, 20 अप्रैल को, 21 अप्रैल को या फिर 22 अप्रैल को? कब किया जा रहा है फटाफट बताइए। 21 कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं सर 20 होना चाहिए। करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? 20 April is the correct answer, ये आपको ध्यान रखना है। क्या होगा? 20 अप्रैल को। अगला क्वेश्चन आपके लिए, What is the name of the program launched by the Agriculture Production Department of Jammu and Kashmir for the overall welfare of farmers? ठीक है, किसानों के समग्र कल्याण के लिए जम्मू कश्मीर के कृषि उत्पादन विभाग द्वारा uh, जो है uh, शुरू किए गए कार्यक्रम का नाम क्या है? किसान संपर्क अभियान, किसान मित्र अभियान, किसान सहायता अभियान और किसान सुविधा अभियान। क्या नाम है?
किसान संपर्क, किसान संपर्क, बहुत ही बढ़िया। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? किसान संपर्क अभियान करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखिएगा। जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करते हैं तो जम्मू, इसकी कैपिटल क्या है? तो दोस्तों श्रीनगर है, लेकिन श्रीनगर कैपिटल कब होती है? तो समर में कैपिटल होती है, ठीक है। और दोस्तों विंटर में कैपिटल क्या हो जाती है? जम्मू हो जाती है, ठीक है। क्या हो जाती है? जम्मू हो जाती है विंटर में, ठीक है। ये क्या है दोस्तों? केंद्र शासित प्रदेश है, यूटी है, यूनियन टेरिटरी है। यूनियन टेरिटरी में लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर जो पहले थे, फर्स्ट पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बने थे? तो गिरीश चंद्र मुर्मू जी बने थे। कौन बने थे? गिरीश चंद्र मुर्मू जी बने थे, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन अगर आपसे प्रेजेंट में पूछेगा तो प्रेजेंट में याद रखिएगा मनोज सिन्हा जी हैं। कौन है? मनोज सिन्हा जी हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है, ठीक है। और आपको पता है दोस्तों हाल ही में जम्मू कश्मीर में जो है लिथियम माइंस मिले थे, ठीक है, लिथियम माइंस मिले थे, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाएगा, ठीक है। रेयर अर्थ मेटल आंध्र प्रदेश में मिले थे और लिथियम माइंस कहां पर मिले थे? वो आपको मिले थे जम्मू कश्मीर में। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which country is hosting the multilateral military exercise Orion? कौन सा देश बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास ओरियन की मेजबानी कर रहा है? इंडिया, यूएसए, फ्रांस और रशिया। कौन कर रहा है जल्दी से बताइए। फ्रांस, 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 तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फ्रांस यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। फ्रांस की कैपिटल क्या है? पेरिस है। क्या है? पेरिस इसकी कैपिटल है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। और यहाँ के दोस्तों प्रेसिडेंट कौन है? एमानुएल मैक्रॉन है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। कौन है प्रेसिडेंट? एमानुएल मैक्रॉन, यहाँ पे लिख देते हैं प्रेसिडेंट जो है वो है एमानुएल मैक्रॉन है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चले अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Who has been selected for the prestigious Malcolm Adiseshiah Award 2023? प्रतिष्ठित मैल्कम अदेशिया पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया है? उत्साह पटनायक, अरुंधति रॉय, शशि थरूर, विक्रम सेठ। किसको चुना गया है? उत्साह, उत्साह पटनायक, उत्साह पटनायक करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? उत्साह पटनायक को चुना गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Neha beat dash by 17-9 to the top women's air pistol on 17 April 2023। Neha ने 17 अप्रैल 2023 को महिलाओं की एयर पिस्टल में डैश को 17-9 से हराया है। रिदम संगवान, अपूर्वी चंदेला, श्रियंका संगी या फिर इनमें से कोई भी नहीं। रिदम, रिदम कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? रिदम संगवान को हराया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Who won the gold medal in the women's single event at the Brazil Para Badminton International? Para Badminton International, Brazil Para Badminton International में महिला एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? निथ्याश्री सुमंथी या फिर हेले सोफी सेगोय, लियानी रात्रि ओतकिला या फिर कैरिन सूतर इराथ। किसने जीता है? नित्या, नित्या कह रहे हैं, जितने लोग नित्या कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Where is the Shar Nyama So Sum Namig Lhakhang Gompa located? Shar Nyama So Sum Namig Lhakhang Gompa कहाँ स्थित है? मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और वेस्ट बंगाल। न्यूज में था, ठीक है। यहाँ पे सर अरुणाचल प्रदेश होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए, जितने लोग अरुणाचल प्रदेश अरुणाचल प्रदेश कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अरुणाचल प्रदेश की हम बात करते हैं, इसकी कैपिटल क्या है? तो इसकी कैपिटल है ईटानगर। क्या है? ईटानगर इसकी कैपिटल है। यहाँ के सीएम जो है, मुख्यमंत्री, वो कौन है? पेमा खांडू है। कौन है? पेमा खांडू है। हाल ही में यहाँ के राज्यपाल बने थे, गवर्नर बने थे, वो कौन बने थे? तो केटी परनायक बने थे। कौन बने थे? केटी परनायक बने थे। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये आपसे चीजें पूछी जाती है। यहीं पर एक ट्राइब मिलेगी जो कि दोस्तों बड़ी फेमस है, इदुमिशी। कौन सी है? इदुमिशी ट्राइब जो है वो आपको कहां पर देखने को मिलेगी? अरुणाचल प्रदेश में। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Which city will host 2023 Men's Hockey Asia Championship Trophy? ठीक है, आ, कौन सा शहर 2023 पुरुषों के हॉकी एशिया चैंपियन ट्रॉफी की मेजबानी करेगा? मुंबई, चेन्नई, न्यू दिल्ली और हैदराबाद। कौन करेगा? चेन्नई। चेन्नई कह रहे हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चेन्नई हो जाएगा। ये याद रखेंगे, चेन्नई किसकी कैपिटल है? ये तमिलनाडु की कैपिटल है। तमिलनाडु के सीएम कौन है? तो याद रखिएगा एम के स्टालिन है, ठीक है। वहां के जो है मुख्यमंत्री वो कौन है? एम के स्टालिन है। और गवर्नर जो है वो कौन है? आर एन रवि हैं। कौन है? आर एन रवि हैं, ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, what is the objective of संगठन से समृद्धि स्कीम? संगठन से समृद्धि योजना का उद्देश्य क्या है? To provide better education facility to rural children, to provide employment opportunities to rural youth, to empower rural women through the self help group, या फिर यहाँ पे इनमें से कोई भी नहीं। एस एच जी, एस एच जी, बहुत बढ़िया। Option number three, to empower rural women through self help group is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके लिए, आ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, आप लोग एमटीएस की तैयारी कर सकते हैं या फिर किसी भी एसएससी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं सुपर कोचिंग पे जुड़ के, जहां पर आपको दोस्तों मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है और साथ में दोस्तों यहां पे आपको दोस्तों नोट्स मिलते हैं फॉर रिवीजन, प्रैक्टिस सेट मिलते हैं फॉर आपके प्रैक्टिस के लिए और लाइव क्लासेस मिलते हैं जहां पर आप अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो। आप किसी भी एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप यहाँ पे जुड़ सकते हो। कूपन कोड यूज कर सकते हो मेरा Gaurav M, G A U R A V M. जैसे आप इसका इस्तेमाल करोगे यहां पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाओगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Where will India Steel 2023 be held? India Steel 2023 कहां आयोजित किया जाएगा? न्यू दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर और कोलकाता। कहां पे किया जाएगा फटाफट बताइए।
यहां पे कह रहे sir Mumbai, Mumbai correct answer हो जाएगा Mumbai, Mumbai is the correct answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, which country has become the world's largest narco state? कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बन गया है? अफगानिस्तान, सीरिया, मैक्सिको और कोलंबिया। कौन बन गया है? सीरिया। सीरिया करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Syria is the correct answer. अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं, अगला सवाल आपके लिए रहा, What is Neeli Bendapudi's role in task force set up for the US India University Partnership? US India University Partnership के लिए गठित टास्क फोर्स में नीली बेंदापुडी का क्या भूमिका है? क्या वो चेयरपर्सन है, मेंबर है, सेक्रेटरी है या फिर स्पोक्स पर्सन है? क्या है वो? मेंबर है, मेंबर है तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वो मेंबर है, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला question, where research and innovation initiative gathering conference of G twenty will be held? G twenty का research and innovation initiative gathering सम्मेलन कहां आयोजित किया जाएगा? महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार। कहां पर किया जाएगा? हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश करेक्ट आंसर हो जाएंगे हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला है। क्या है दोस्तों? शिमला है, ठीक है। शिमला कब होती है? समर के समय में होती है। और विंटर के समय में कौन होती है? धर्मशाला कैपिटल होती है। कौन सी होती है? धर्मशाला जो है ये कब हो जाती है? विंटर के समय में कैपिटल हो जाती है, ठीक है। यहाँ के सीएम जो है वो कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू हैं। कौन है? सुखविंदर सिंह सिक्खू हैं, ये याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है, सुक्खू, ठीक है। और यहाँ के जो है गवर्नर कौन है? जल्दी से बताइए, गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला जी है क्या? शिव प्रताप शुक्ला जी यहाँ के गवर्नर हैं क्या? जल्दी से बताइए, फिर बढ़ते आगे, ठीक है, आगे बढ़े। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which community is associated with the Hun Thadou festival? Hun Thadou उत्सव किस समुदाय से संबंधित है? खासी, नागा, थोडौ और मिजो। किससे है? यहाँ पे थडौ थडौ कह रहे हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Thadou is the correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। अगला सवाल आपके लिए, what is the theme for world liver day 2023? विश्व लीवर दिवस 2023 की थीम क्या है? Liver health for all, fatty liver disease awareness, say no to alcohol for healthy, या फिर none of the above. A option, A option कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन होगा लीवर हेल्थ फॉर ऑल, ये याद रखिएगा। लीवर में ही दोस्तों बाइल जूस का फॉर्मेशन होता है। किसका होता है? बाइल जूस का फॉर्मेशन जो है वो लीवर में ही होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए रहा, where did Himalayan Buddhist hosted a major Buddhist meeting in April 2023? April 2023 में हिमालयी बौद्धों ने प्रमुख बौद्ध सभा की मेजबानी कहाँ की है? लद्दाख, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। कहाँ पे की है? तो यहाँ पे कह रहे सर अरुणाचल प्रदेश, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Arunachal Pradesh is the correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, which country satellite is ISRO launching on April 2022 2023? ठीक है, इसरो दो हज़ार बाईस, सॉरी 22 अप्रैल 2023 को किस देश के उपग्रह का प्रक्षेपण कर रहा है? इंडिया, सिंगापुर, चाइना और जापान।
यहाँ पे कह रहे सर सिंगापुर होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए जितने लोग यहाँ पे सिंगापुर सिंगापुर कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो क्या होगा? Singapore is the correct answer. ISRO की बात की जाए, इसरो का फुल फॉर्म क्या है? Indian space research organisation. इसका दोस्तों एस्टेब्लिशमेंट जो हुआ था वो 1969 में हुआ था। फाउंडर कौन थे? फाउंडर थे विक्रम साराभाई। कौन थे? विक्रम साराभाई जो थे वो फाउंडर थे, ये आपको ध्यान रखना है, विक्रम साराभाई। इसके अभी प्रेसिडेंट या फिर मैं कहूँ चेयरमैन कौन है, तो इसके प्रेसिडेंट या चेयरमैन एस सोमनाथ जी है। कौन है? एस सोमनाथ जी हैं। और इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पर है? वो है बेंगलुरु में। कहाँ पर है? बेंगलुरु में है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, with which of the following state the government of India has signed an MOU for establishing a textile park? निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ भारत सरकार ने एक कपड़ा uh, जो पार्क स्थापित करने के लिए समझौते पर ज्ञापन हस्ताक्षर किए? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और आंध्र प्रदेश। क्या होगा? यूपी, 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 तो बिल्कुल UP is the correct answer. UP के दोस्तों दो सिटी में आयोजित दोस्तों किया जाएगा। दोस्तों एक तो लखनऊ में होगा, ठीक है, और दूसरा कहां पे होगा? हरदोई। कहां पर होगा? हरदोई में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला question, how many more people did India have than China according to report by UNFPA? UNFPA की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में चीन की तुलना में कितने अधिक लोग हैं? 2.9, 9.2, 12.5 और 20.1 बिलियन। कितने लोग हैं? तो यहाँ पे कह रहे सर 2.9 होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? जितने लोग 2.9, 2.9 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 2.9 यहाँ पे करेक्ट होगा। अच्छा, टोटल पॉपुलेशन भारत की कितनी है? 142.89 बताया गया है, ये भी याद रखिएगा। चले 142.89 करोड़, ठीक है। अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Abdul Azim passed away in April 2023, he was a famous dash. April 2023 में अब्दुल अजीम का निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध डैश थे, क्रिकेटर, इकोनॉमिस्ट, एक्टर और सोशल रिफॉर्मर। कौन थे जल्दी से बताइए। 360 लोग दोस्तों लाइव हैं यहाँ पे और लाइक इतने कम क्यों? फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। यहाँ पे क्रिकेटर जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा, क्रिकेटर थे वो, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, Jyothi Surekha Vennam is equalled the archery qualification world record in Turkey, she competed in which category? Jyothi Surekha Vennam ने तुर्की में तीरंदाजी योग्यता विश्व रिकॉर्ड की बराबरी की है, उसने किस श्रेणी में प्रतिस्पर्धा जीती है? रिकर्व, कंपाउंड, लॉन्गबो और barebow. Recurve, recurve correct answer क्या हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों? रिकर्व होना चाहिए, कंपाउंड नहीं होगा। Recurve is the correct answer, right. Recurve में उन्होंने जीता था, ये मतलब रिकॉर्ड बनाया था, रिकॉर्ड के बराबर जो बना लिया था उन्होंने, ठीक है, ये याद रखिएगा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1। चलें आगे।
अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। Which of these countries have been replaced by Argentina as the under 20 FIFA World Cup host? इनमें से किस देश को अंडर ट्वेंटी फीफा विश्व कप मेजबान के रूप में अर्जेंटीना द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है? ब्राजील, क्रोएशिया, इंडोनेशिया और फ्रांस। किसको किया गया है? इंडोनेशिया। इंडोनेशिया करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इंडोनेशिया हो जाएगा, ये याद रखिएगा। फीफा की बात करें तो federation international the football association इसका फुल फॉर्म है। इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1904 को, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर जो है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड है। कहाँ है? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। उसके अलावा अगर हम बात करें इसके जो चेयरमैन या फिर प्रेसिडेंट कहें तो वो कौन है? तो अभी हाल ही में बन गए हैं वापस से ज्ञानी इन्फेंटिनो। कौन बन गए हैं? ज्ञानी इन्फेंटिनो फिर से प्रेसिडेंट बन गए हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who has been awarded the Santokba Humanitarian Award April 2022? ठीक है, अप्रैल 2022, दो, सॉरी, 23 में संतोकबा मानवता, मानवताधिकारी और या फिर मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सोनम वांगचुक, गीता ग्रेटा थनबर्ग, दलाई लामा और इनमें से कोई भी नहीं। सोनम वांगचुक, सोनम वांगचुक तो करेक्ट आंसर होंगे सोनम वांगचुक। मैंने बताया था जिसके ऊपर थ्री इडियट बनी हुई है, ठीक है, इन्हीं के ऊपर बनी है सोनम वांगचुक के, उन्हीं को दोस्तों ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2023 दिया गया है। अगला question, What is the aim of National Quantum Mission that has been approved by the Indian Cabinet? भारतीय कैबिनेट द्वारा अनुमोदित राष्ट्रीय क्वांटम मिशन का उद्देश्य क्या है? To develop quantum computers, to develop quantum communication system, to develop quantum sensor या ऑल ऑफ द अबव। क्या होगा करेक्ट आंसर? जल्दी जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे sir all of the above होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं? चले जितने लोग ऑल ऑफ द अबव कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, A rare hybrid solar eclipse will observed on 20th April 2023. It occurs only few times per dash. ठीक है, दो बीस अप्रैल 2023 को एक दुर्लभ संकर सूर्य जो ग्रहण मनाया जाएगा, यह प्रति डैश में कुछ ही बार होता है, साल में, सेंचुरी में, डिकेड्स में या फिर महीने में, मंथ में। सेंचुरी सेंचुरी जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, century is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, The government has decided to introduce cinematograph bill 2023, its purpose is to, सरकार ने सिनेमेटोग्राफ विधेयक 2023 पेश करने के निर्णय लिया है, इसका उद्देश्य डैश है, to promote documentation in the film industry, to introduce new censorship laws in the film industry, to curb piracy and protect the right of film maker, to ban the production of certain types of film. C option, okay, तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा, to curb piracy and protect the rights of film maker, ठीक है। अगला question, which university has signed an MOU with Indian Army for Chinese language training? चीनी भाषा प्रशिक्षण प्रशिक्षण के लिए किस विश्वविद्यालय ने भारतीय सेना के साथ एक समझौते पर ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं? Delhi university, Jawaharlal Nehru university, Tezpur university या फिर English and foreign language university.
तेजपुर, तेजपुर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, Tezpur university is the correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, which of the following award will be awarded to Asha Bhosle in 2023? 2023 में इनमें से कौन सा पुरस्कार जो है आशा भोसले को प्रदान किया जाएगा? Sangeet Natak Akademi award, global Indian music academy award, Lata Dinanath Mangeshkar award या फिर दादा साहेब फाल्के अवार्ड। किस कौन सा अवार्ड मिलेगा? लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड, ये याद रखिएगा। और पहला लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड किसको मिला था? नरेंद्र मोदी को मिला था, ये याद रखिएगा। अगला question, the election commission has introduced the vote from home option in which of these state? ठीक है, चुनाव आयोग ने इनमें से किस राज्य में वोट फ्रॉम होम विकल्प पेश किया है? कर्नाटका, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश या फिर असम? कहां पे? कर्नाटक, कर्नाटक करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कर्नाटक हो जाएगा। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? तो कर्नाटक कैपिटल है बैंगलोर। क्या है? बैंगलोर है, ठीक है। यहाँ के सीएम कौन है? तो बासवराज बोम्मई है। कौन है? बासवराज बोम्मई जो है यहाँ के क्या है? मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। और जो यहाँ के गवर्नर हैं वो कौन है? थावर चंद गहलोत है। कौन है? थावर चंद गहलोत जो है यहाँ के गवर्नर हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Uh, recently, Angela Merkel has been awarded the Grand Cross of Order of Merit. The award is given for. हाल ही में एंजेला मार्केल को Grand Cross of the Order of Merit से सम्मानित किया गया है। पुरस्कार डैश के लिए दिया गया है। Military exercise, excellence in science and technology, outstanding achievement in cultural, social and political field या फिर फिलेंथ्रोपी के लिए दिया गया है। C option, C option correct answer क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, NASA satellite RHESSI, RHESSI was expected to crash back to Earth on 20th April 2023. What was its purpose? NASA उपग्रह रेसी के 20 अप्रैल 2023 को वापस पृथ्वी पर दुर्घटनाग्रस्त होने की उम्मीद थी, इसका उद्देश्य क्या था? To study black hole, to observe the sun and its flares, to explore the outer planet of our solar system, to study the atmosphere of Earth. किसके लिए था दोस्तों, इसका उद्देश्य क्या था? B option, B option correct answer होगा। B option to observe the sun and its flare is the correct answer, ठीक है। अगला question, which Indian state government has announced a plan for making a Kashi Vishwanath like corridor? Bharat के किस राज्य की सरकार ने विश्वनाथ जैसा कॉरिडोर बनाने का योजना किया है? वेस्ट बंगाल, असम, उत्तर प्रदेश और केरला। असम, असम बिल्कुल दोस्तों, असम करेक्ट आंसर होगा। कामाख्या देवी मंदिर जो है उसके पास दोस्तों इस टाइप का कॉरिडोर बनाने की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगला question, Shanti Lakra has been selected as finalist for Esther Guardian Global Nursing Award, which country would be organising the award ceremony? Shanti Shanti Lakra को Esther Guardians Global Nursing Award के लिए फाइनलिस्ट में आ, के रूप में चुना गया है। पुरस्कार समारोह का आयोजन का, कौन सा देश करेगा? इंडिया, यूएई, यूएसए और यूके। कौन करेगा? यूके, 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 तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यूके हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगले सवाल बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके लिए, Who among these has won the prestigious tanker operator award? इनमें से किसने प्रतिष्ठित टैंकर ऑपरेटर जो है पुरस्कार जीता है? Synergy group, Kochi shipyard, Adani port या फिर garden री, garden reach ship builders and engineers limited. यहां पे क्या कह रहे हैं दोस्तों, सिनर्जी होना चाहिए, ओके। चले, जितने लोग यहाँ पे सिनर्जी सिनर्जी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? सिनर्जी ग्रुप करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, Crop seed which were sent as a part of IAEA FAO project have returned from space. What was the aim of the project? IAEA FAO परियोजना के तहत भेजे गए फसल बीज फसल बीज अंतरिक्ष के वापस आ गए हैं। परियोजना का उद्देश्य क्या था? To develop new varieties of crop and seed, to determine the effect of space radiation and microgravity on crop growth, to increase food production for the world, या फिर इनमें से कोई नहीं। बी ऑप्शन, बी ऑप्शन बिल्कुल इफेक्ट देखना चाहते थे कि स्पेस का इफेक्ट क्या पड़ता है उस पर, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला question, which of these state has the implemented the Salokha Yojana? इनमें से किस राज्य ने सलोखा योजना लागू किया है? महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात और पंजाब। किसने लागू किया है सलोखा योजना? फटाफट बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। जी यहाँ पे जितने लोग महाराष्ट्र महाराष्ट्र कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, Maharashtra is the correct answer. Maharashtra capital क्या है? मुंबई है। क्या है? मुंबई इसकी कैपिटल है। और यहाँ के सीएम कौन है? सीएम जो है एकनाथ शिंदे है। कौन है? एकनाथ शिंदे हैं। और ये याद रखिएगा यहाँ के गवर्नर कौन है? गवर्नर जो है वो है रमेश बैस। कौन है दोस्तों? रमेश बैस जो है यहाँ के गवर्नर है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, Chris Messina who invented hashtag has resigned from dash. Hashtag का आविष्कार करने वाले क्रिस मैगेना डैश छोड़ रही हैं, ट्विटर, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट और इंस्टाग्राम। किस कौन छोड़ रहे भाई, किसको छोड़ रहे हैं? गूगल कह रहे हैं गूगल, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ट्विटर छोड़ रहे हैं, Twitter is the correct answer, ठीक है। ट्विटर कौन ओन करता है? एलन मस्क, ठीक है, याद रखिएगा। अगला question, which of these state government has approved amendment in Atal residential school scheme? इनमें से किस राज्य सरकार ने अटल आवासीय विद्यालय योजना में संशोधन को मंजूरी दी है? बिहार, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश और कर्नाटका। बिहार, बिहार कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएंगे दोस्तों? बिहार नहीं, उत्तर प्रदेश करेक्ट आंसर होगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, जितने लोग यूपी यूपी कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Foreign minister of which of these countries is visiting India in May 2023? मई 2023 में इनमें से किस देश के विदेशी मंत्री जो है दौरे पर आ रहे हैं? पाकिस्तान, ओमान, टर्की और कजाकिस्तान। कहां क्या आ रहे हैं?
यहाँ पे जल्दी से बताएंगे, कुछ लोग कह रहे हैं पाकिस्तान, कुछ लोग कह रहे हैं जी ऑप्शन। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Pakistan is the correct answer, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। यहाँ पे Shafqat Malik has become the first Kashmiri female to be selected represent India in dash international federation world championship. Shafqat Malik dash में अंतर्राष्ट्रीय महासंघ में विश्व चैंपियनशिप में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुनी जाने वाली पहली कश्मीरी महिला बन गई है। किसमें? टाइकोंडो, जू-जित्सु, जैवलिन और जिम्नास्टिक। किसको ये प्रतिनिधित्व करेंगी? यहाँ पे ए ऑप्शन, ए ऑप्शन कह रहे हैं कुछ लोग, सर डी ऑप्शन कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएंगे दोस्तों B option, jujitsu is the correct answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Who has become the first woman officer of the Indian Air Force to receive a gallantry award? वीरता पुरस्कार प्राप्त करने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? दीपिका मिश्रा, शैलजा धामी, अवनी चतुर्वेदी और गुंजन सक्सेना। कौन बनी है? अवनी चतुर्वेदी, ओके। कुछ लोग दीपिका मिश्रा कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट आंसर होगी Deepika Mishra is the correct answer, option number one is the correct answer, ठीक है। अगला question, Erling Haaland has become the youngest player to score 35 goals in UEFA Championship. Which team did he play uh, for? Erling Haaland UEFA Championship में 35 गोल करने वाले सबसे कम उम्र में uh, खिलाड़ी बन गए हैं। वह किस टीम से खेल uh, के लिए खेलते हैं? Manchester United, Borussia Dortmund, Paris Saint Germain और रियल मैड्रिड। किसके लिए खेलते हैं? यहाँ पे डी ऑप्शन, डी ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, बो, बोरुसिया डॉर्टमुंड यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला question, which state is conducting the second phase of the caste based census? कौन सा राज्य जाति आधारित जनगणना के दूसरे चरण का आयोजन कर रहा है? उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश और राजस्थान। कौन कर रहा है? फटाफट बताएंगे और जल्दी जल्दी से आंसर करते हुए दोस्तों हमें वीक का जो है पूरा करंट अफेयर कवर करना है, तो फटाफट से यहाँ पे आंसर बताइए, करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे दोस्तों बिहार, बिहार कह रहे हैं, बिहार करेक्ट आंसर होगा। बिहार के सीएम कौन है? सीएम जो है नीतीश कुमार है। कौन है? नीतीश कुमार है। और यहाँ के गवर्नर जो है अभी हाल ही में बने हैं राजेंद्र आर्लेकर। कौन बने हैं? राजेंद्र आर्लेकर जो है यहाँ के राज्यपाल हैं, गवर्नर हैं, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, India was recently ranked third in the Global Unicorn Index 2023. Which of the following countries has uh, topped the index? Bharat को हाल ही में ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में तीसरा स्थान पर रखा गया था। इनमें से कौन सा देश इंडेक्स में शीर्ष पर रहा है? रशिया, जापान, यूएसए और फ्रांस। कौन रहा है? यहाँ पे कह रहे सर यूएसए होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? चले जितने लोग यूएसए यूएसए कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो क्या होगा दोस्तों? यहाँ पे यूएसए करेक्ट आंसर हो क्या होगा? USA is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, यहाँ पे Pamela Chopra passed away in April 2023, she was a well known dash. Pamela Chopra का अप्रैल 2023 में निधन हो गया है, वह एक प्रसिद्ध डैश है, सिंगर, एक्टर, डांसर और डायरेक्टर। क्या है वो?
डांसर डांसर कह रहे हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? सिंगर करेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? सिंगर, ठीक है। अगला question, ISRO will conduct in orbit scientific experiment using spent PS4 of the PSLV C55 mission. What is the primary objective of PSLV C55? ठीक है, इसरो PSLV C55 mission के इस्तेमाल किए जा चुके PS4 का उपयोग करके कक्षा में वैज्ञानिक प्रयोग करेगा। PSLV C55 का मिशन का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? To launch a communication satellite, to launch a navigation satellite, to carry out scientific scientific experiment in orbit या to explore the moon. Moon moon कह रहे हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों option number C, to carry out the scientific experiment in orbit. C option is the correct answer, ठीक है। अगला question, which country is hosting the multilateral exercise INHOX that the Indian Air Force is participating in? कौन सा देश बहुपक्षीय अभ्यास इनिहोक इनिकोस जो मेजबानी कर रहा है जिसमें भारतीय वायुसेना भाग ले रही है? क्या वो फ्रांस है, ग्रीस है, इटली है या फिर स्पेन है? क्या होगा? ग्रीस, ग्रीस कह रहे हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Greece is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, the Associated Press image of Mariupol hospital attack has won the World Press Photo Award, where did the attack take place? यहाँ पे अगर हम बात करें मारियोपोल अस्पताल हमले का एक एपी की तस्वीर ने वर्ल्ड प्रेस फोटो अवार्ड जीता है। हमला कहाँ हुआ था? यूक्रेन, सीरिया, इराक और अफगानिस्तान। कहां पर हुआ था? यूक्रेन, यूक्रेन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ आपका हो जाएगा Ukraine is the correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने दोस्तों प्रीवियस जो है वीक उसके सारे क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थे वो हमने कवर किए हैं। अगर आपने डेली बेसिस पे नहीं देखा था तो आपको एक आइडिया पता चल गया होगा कि ये ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेकिन अगर आपको डीप में दोस्तों जाके अगर देखना है तो आप दोस्तों डेली मेरे साथ जुड़िए डेली करंट अफेयर में, जहां पे हम लोग डीप में जाते हैं और स्टैटिक जीके के क्वेश्चन भी कवर करते हैं साथ में। अच्छा, इसकी पीडीएफ कहां पे मिलेगी? इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे। कैसे मिलेगी? आपको टेलीग्राम पे जुड़ जाना है, सिर्फ सर्च क्या करना है at the rate Gaurav sir Testbook, जहां पे यूट्यूब सेशंस के अपडेट मिलते हैं, डेली पीडीएफ मिलते हैं, डिस्कशंस होते हैं, क्विज होती है, तो उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। क्यूआर को स्कैन करके जुड़ सकते हो या डायरेक्टली आप लोग सर्च कर सकते हो Gaurav Maurya sir Testbook, ये भी सर्च करके आप लोग क्या कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं और वहां से क्या कर सकते हैं, पीडीएफ कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैं लिंक दोस्तों आपको प्रोवाइड कर देता हूं, ये रहा लिंक आप लोगों के लिए, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, मैंने लिंक आपको दोस्तों लाइव चैट पे दे दिया है, ये आपको कमेंट बॉक्स और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, कहां पर आपको दोस्तों आ, मिलेंगे प्लेलिस्ट इसकी, मैं आपको प्लेलिस्ट दिखा देता हूं। आपको सिर्फ यूट्यूब पे चले आना है, ठीक है। सारे करंट अफेयर का प्लेलिस्ट जो है आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। यूट्यूब पे जाने के बाद आपको जाना है super coaching SSC railway by Testbook channel पे। उस पे जाने के बाद आपको सिर्फ स्क्रॉल डाउन करना है तो जैसे ही स्क्रॉल डाउन करोगे आपको मिलेगा डेली करंट अफेयर, ठीक है। तो आप देख पाओगे यहाँ पे 21 तारीख का, 20 तारीख का, 19 तारीख का, 18 तारीख का, फिर उसके बाद दोस्तों पिछले करंट वीक के जो है करंट अफेयर यहाँ पर है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको दोस्तों चौदह, तेरह, बारह, ग्यारह सारा दोस्तों यहाँ पे करंट अफेयर आपको मिल जाएगा। अगर आपने इसको चेक नहीं किया है तो प्लीज जाके चेक करिए और सारे करंट अफेयर आप देख सकते हो। एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं तो एमटीएस की क्लासेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। एमटीएस के लिए सिक्स मंथ का करंट अफेयर मैंने आपको ऑलरेडी करा रखा है, जो आप लोगों ने बोला था कि सिक्स मंथ का करंट अफेयर, तो ये ऑलरेडी है, ठीक है। तीन हफ्ते पहले लगभग कराया था, इसको लगभग छियालीस हजार लोगों ने ऑलरेडी देख रखा है, तो आप इसको भी जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, किस तरीके से कोर्स अवेल करना है वो मैं आपको बता देता हूं। तो जो अपनी लाइव क्लास चल रही है इसी पे जाएंगे और जाने के बाद सबसे पहले तो दोस्तों क्या करेंगे, सभी लोग जिन्होंने लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक और क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे, ठीक है। और जैसे ही आप यहाँ पे नीचे आओगे, जस्ट अ मिनट, हाँ जी, तो यहाँ पे देखिए जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन ओपन करोगे, डिस्क्रिप्शन ओपन करते ही आपके सामने देखिए दो ऑप्शन आएंगे, ठीक है। Join SSC railway railway आपको सुपर कोचिंग मिलेगा, जहां पे आपको कूपन कोड यूज करना है गौरव एम। और दोस्तों अभी आपके लिए चैंपियन सेल भी चल रही है, ठीक है। चैंपियन सेल दोस्तों आपको 24 तक चलने वाली, जहां पर आप लोग क्या कर सकते हो, पास ले सकते हो। पास पे सिर्फ क्लिक आपको क्या करना है, क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करोगे आप देखोगे यहाँ पे देखिए आपको लाइफ टाइम जो मिल रहा है, ठीक है, लाइफ टाइम जो मिल रहा है वो आपको मिल रहा है फोर फोर नाइन में, ठीक है। अब इसमें दोस्तों चैंपियंस जो आपके लिए चल रही है सेल, इसमें आपको क्या करना है, कूपन कोड अप्लाई करना है। अप्लाई करिए coupon code G A U R A V M P, ठीक है, पी ए एस एस। जैसे आप अप्लाई करोगे आप देखोगे जो 449 का था यहाँ पे दोस्तों डिस्काउंट हो जाएगा। ये ऑलरेडी इसमें कूपन कोड लगा हुआ है, ठीक है, इसलिए डिस्काउंट आपको नहीं दिखाएगा। सिमिलरली इस पे भी क्लिक करेंगे तो इस पे भी कूपन कोड लगा हुआ है गौरव एम। अगर नहीं लगा है तो पास लेते वक्त Gaurav M pass coupon code use कर सकते हैं और कोर्स के लिए गौरव एम यूज कर सकते हैं, ठीक है। देखिए इस पे भी ऑलरेडी लगा हुआ है सिक्स फोर नाइन का, इस पे अगर आप कूपन कोड लगाएंगे तो भी वो सेम ही दिखाएगा क्योंकि इसमें ऑलरेडी लगा हुआ है कूपन कोड इस लिंक पे, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे कूपन कोड ऑलरेडी लगा है इस वाले लिंक पे, ठीक है। तो ऐसे आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप जाके कोर्स को परचेस कर सकते हैं और अपनी तैयारी जो है उसको कर सकते हैं। तो चलिए इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा लीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन अप टू डेट मिलता रहे। तो मिलेंगे दोस्तों एक नए सेशन के साथ, एक नए जोश के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहेगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।